आज का पंचांग आज का दिशा शूल उतर दिशा की तरफ रहेगा तो फिलाल के लिए उतर दिशा की ओर यात्रा टाल दें आज विशेश क्या है? आज विशेश है कालास्टमी तो चलिए जानते हैं आज के महा उपाए के बारे में आज का महा उपाय है, आज के दिन काजल का दान करें, तो चलिए फ्रेंट सब बात करते हैं राशिफल की, राशिफल में सबसे पहली राशी है मेश यानी एरीज मेश राशी वालो, आज आपको काम के सिलसिले मेश शहर से बाहर जाना पड़ सकता है, बिजनसमेन को कारिश शेत्र में नुकसान होने के संकेत मिल रहे हैं, साबधान रहे, घर से निकलने से पहले इष्ट देव को याद करें और दाया पैर खर से बाहर निकाले, पैर में चो सर तलाश कर रहे लोगों की इच्छा पूरी हो सकती है, आज स्वास्त उत्तम रहेगा, मितुन राशी वालो, आज आप अपनी जिम्मदारियों को अच्छे से निभाने की पूरी कोशिश करेंगे, तो फायदा होगा, आज कोई बड़ा काम करने से पहले, घर में बुजु आज आपको जौब जाने का खत्रा भी सता सकता है, आज आप ठकान महसूस करेंगे, करकराशी वालो, आज आपके रुके हुए सभी काम पूरे होने के योग बन रहे हैं, कारे शेत्र में तरक्की के योग भी है, संतान पक्ष भी मस्बूत रहेगा, सामाजिक शेत्र में प ध्यात्म में रूची बढ़ेगी, परिवार के लोग आज आप से बहुत प्रसंद होंगे, आपके दोस्त आपको कोई तौफा भेज सकते हैं, करन्याराशी वालो, आज कारोबार में नुकसान हो सकता है, सतरक रहें, निवेश करने की सोच रहे हैं, ठहर जाएं, आपके प आपके साथ है, आज आपको अपने दोस्तों और परिवार जनों से भरपूर सहयोग मिलेगा, धन लाब की योग भी बन रहे हैं, विरिश्चिक राशी वालो, आज कारोबार शेत्र से जुड़े लोगों को धन लाब होगा, परिवार के साथ जाधा समय बिताएंगे, किसी बात पर बड़े भाई से अनबन हो सकती है, आपका जीवन साथ ही, आपकी किसी एक्षा को पूरा कर सकता है, धनु राशी वालो, आज आपको कारे शेत्र में आपके काम की वजह से तारीफ मिलेगी, नौकरी पेशा लोगों को नई जिम्मेदारिया मिल सकती है, आपका वर आपके लिए परिशानी खड़ी कर सकता है, कारे शेत्र में भी दुश्मन आपके खिलाफ कोई साजिश्रच सकते हैं, सतरक रहें, दोस्तों की बातों में आने की बजाए, खुद पर यकीन करेंगे, तो लाप होगा, आज आपकी सेहत खराब हो सकती है, कुम्बराशी वाल आज आपको अपने स्वास्त का ध्यान रखने की जरूरत है, बाहरी भोजन ना करें मीन राशी वालो, अगर किसी बिजनेस की शुरुआत करने की सोच रहे हैं, तो आज से ही शुरू करें, सफलता कदम चुमेगी, इस राशी के छात्र प्रत्योगीता परिक्षा में भाग लेंगे, स्वास्त बहतर रहेगा प्रत्योगीत